नमस्कार, मैं विकास कुमार, Assistant Professor, राजकीय पीजी महाविद्यालय झुंझुनू, भूगोल। आज का हमारा टॉपिक है भारत में जनसंख्या वृद्धि की प्रवृत्ति। जैसा कि हम जानते हैं कि भारत की जनसंख्या वृद्धि की जो प्रवृत्ति है वर्तमान समय में भी तीव्र है और इस जनसंख्या वृद्धि की प्रवृत्ति को जनसंख्या संक्रमण मॉडल और सिद्धांत के आधार पर हम समझा सकते हैं। मॉडल की अगर बात की जाए तो जनसंख्या वृद्धि दर वर्तमान में भारत की तीसरे चरण या तीसरे क्रम में पहुंच चुकी है, घटती हुई वृद्धि दर जिसे हम कह सकते हैं। हालांकि भारत में जनसंख्या की वृद्धि दर की जो प्रवृत्ति है वो वर्तमान में भी विस्फोटक बनी हुई है। हालांकि कुछ दशकों में जो विगत जो दशक थे उसमें जनसंख्या जो वृद्धि दर है उसमें क्रमशः कमी आई है, इसके बावजूद भी वृद्धि दर ऊंची बनी रही है। जैसे कि वर्तमान दशक 2001 और 2011 के मध्य की जनसंख्या की वृद्धि दर अगर अपन बात करें तो वह है एक पॉइंट छः चार प्रतिशत, जो कि पिछले यानी उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 के मध्य जो जनसंख्या वृद्धि दर थी एक पॉइंट नौ चार, उससे कम है। ये एक सकारात्मक सूचक है वर्तमान परिदृश्य में भारत के संदर्भ में। लेकिन इस दशक में लगभग 19 करोड़ की वृद्धि हुई, जो कि पिछले जनसंख्या वृद्धि दर जनसंख्या वृद्धि जो थी 18 करोड़ उससे अधिक है। यहाँ ये देखने योग्य बात है कि जनसंख्या वृद्धि दर माना कि पिछले दशक से कम है, बावजूद इसके कुल जनसंख्या जो बढ़ी 19 करोड़, वह पिछले दशक यानी उन्नीस सौ इक्यानवे से 2001 के मध्य जो 18 करोड़ जनसंख्या थी उससे कहीं न कहीं अधिक है। ये स्थिति स्पष्ट करती है कि वृद्धि दर में कमी आई है, लेकिन कुल जनसंख्या में वृद्धि की प्रवृत्ति वर्तमान में भी बनी हुई है। इसी आधार पर भारत की जनसंख्या को वर्तमान में भी विस्फोटक अवस्था में कहा जा सकता है। और भारत की जनसंख्या वृद्धि की प्रवृत्तियों को तीन अवस्थाओं में विभाजित किया जा सकता है। पहली है लगभग स्थिर जनसंख्या की अवस्था। इसे काल विभाजन के अनुसार देखा जाए तो 1901 से 1931 तक भारत की जनसंख्या की जो अवस्था थी वह स्थिर थी, क्योंकि इस समय 1901 के लगभग 23 करोड़ से 1931 तक लगभग छब्बीस करोड़ जनसंख्या जो है वह इस बात को इंगित करती है कि इन 30 वर्षों के दौरान या इन तीन दशकों में लगभग जो वृद्धि हुई वह 3 करोड़ ही हुई। इस बीच 1911 से 21 के मध्य जनसंख्या में वृद्धि की जगह कमी भी आई और इस दशक को, इस दशक को नकारात्मक जनसंख्या वृद्धि का दशक भी कहा जाता है। बहुत बार ये क्वेश्चन पुटअप किया जाता है कि किस दशक को नकारात्मक जनसंख्या वृद्धि दशक कहा जाता है, तो आंसर होगा 1911 से 1921 के मध्य। 1911 के 25.2 करोड़ जनसंख्या थी, जो कि 1921 में घटकर 25.1 करोड़ रह गई। इसका कारण था प्लेग महामारी, जिससे लाखों लोग अकाल अपनी मृत्यु को प्राप्त हुए। और इस प्लेग महामारी के अलावा दूसरा प्रमुख कारण भी था पारिस्थितिकी परिवर्तन, अर्थात अकाल भी उस दौर में अपने चरम पर था। दूसरा, दूसरी जो अवस्था है वह है जनसंख्या में धीमी गति से वृद्धि की अवस्था। उन्नीस सौ इकतीस से इक्यावन के मध्य जनसंख्या वृद्धि धीरे धीरे अपने स्वरूप में, वृद्धि के स्वरूप में आना प्रारंभ हुई और उन्नीस सौ इकतीस के 26 करोड़ की तुलना में उन्नीस सौ इक्यावन में जनसंख्या बढ़ के हो गई 36 करोड़, मतलब 10 करोड़ का इजाफा हुआ इन 20 सालों में। इस समय अकाल एवं महामारी जैसी समस्याओं के समाधान की दिशा में कुछ प्रयास किए गए, जिसके कारण मृत्यु दर में कमी आई और जनसंख्या वृद्धि दर भी थोड़ी सी बढ़कर उस दशक यानी 1901 से 31 के दशक से बढ़ के अधिक हो गई। इसके कारण इस दौर में यानी 1931 से उन्नीस सौ इक्यावन के दौर में जनसंख्या में निश्चित रूप से क्रमिक वृद्धि दिखाई दी। इसके बाद भारत में जनसंख्या विस्फोट की स्थिति धीरे धीरे उत्पन्न हुई और तीसरी अवस्था का आरंभ यहाँ हो जाता है और उस आरंभ के दौर को उन्नीस सौ इक्यावन के दौर से माना जाता है। यानी उन्नीस सौ इक्यावन के बाद वर्तमान परिदृश्य को जनसंख्या की तीव्र वृद्धि या विस्फोट की अवस्था के नाम से भी जाना जाता है। उन्नीस सौ इक्यावन में जहां 36 करोड़ जनसंख्या थी और उन्नीस सौ इक्यासी तक बढ़कर ये हो गई अड़सठ करोड़, अर्थात तीन दशक में 32 करोड़ जनसंख्या एक साथ बढ़ गई। इतनी वृद्धि हुई जिसे विस्फोट का नाम दिया जा सकता है। इसका प्रमुख कारण एक और सामाजिक पिछड़ापन भी था, रूढ़िवादी सोच थी, जिसमें यह माना गया कि पुत्र की प्राप्ति के बिना समाज अधूरा है और उस पुत्र प्राप्ति की लालसा में निश्चित रूप से जनसंख्या ने अपने चरम को छुआ। सामाजिक पिछड़ापन है, रूढ़िवादी है, ये कारण रहे। इसके अलावा जन्म दर भी स्वास्थ्य सेवाओं में बेहतर स्थिति के कारण जन्म दर ऊंची बनी रही और दूसरी ओर आर्थिक सुधार की प्रक्रिया के कारण जीवन स्तर, लाइफ स्टाइल में निश्चित रूप में ग्रोथ हुई और उनमें सुधार हुआ। खाद्य पोषाहार में भी की समस्या है जो कि अकाल के कारण उत्पन्न हुई थी, उस पर बहुत हद तक काबू पा लिया गया। स्वास्थ्य संबंधी सुविधा उपलब्ध हर जगह हो गई, जिसके कारण मृत्यु दर में कमी आने लगी। अतः निम्न कारण इस जनसंख्या विस्फोट के लिए उत्तरदायी रहे। उसमें प्रथम था उच्च जन्म दर, दूसरा नियंत्रित मृत्यु दर। यह प्रवृत्ति वर्तमान में किसी न किसी रूप में बनी हुई है। हालांकि पिछले तीन दशकों में जनसंख्या वृद्धि दर में क्रमिक कमी आई है, जो कि जनसंख्या नियंत्रण के प्रभावी कदम का संकेतांक है, क्योंकि सरकार द्वारा समय-समय पर जनसंख्या नियंत्रण हेतु प्रभावी कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं, जिसमें जन सहभागिता और समाज का एक तबका बढ़ चढ़कर भाग ले रहा है, जिससे भारत में जनसंख्या वृद्धि दर निश्चित रूप से आगे आने वाले सालों में भी कमी के रूप में इंगित होगा। धन्यवाद।